Hello everyone and welcome back to JK Alerts. हमने टाइम एंड वर्क स्टार्ट किया था और उसकी एक वीडियो अपलोड हो चुकी है, तो अगर आप डायरेक्टली इस वीडियो पे जंप कर रहे हो तो सही नहीं होगा। You must watch that video because उसमें बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके हैं। उसको देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे करना है। बिकॉज आज मैं ज़्यादा क्वेश्चन सिलेक्ट करवाने वाला हूँ, लगभग छः से सात क्वेश्चन करवाऊँगा। तो बेसिक ज़्यादा नहीं आज मैं पढ़ाऊँगा, मैं बिल्कुल अच्छे क्वेश्चन करवाने वाला हूँ जिसमें काम छोड़ के कोई जा रहा होगा, कोई नया बंदा ऐड हो रहा होगा, मतलब जिन क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम आ सकती है आज मैं वो क्वेश्चन कवर करने वाला हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। A can do a piece of work in twenty days. A किसी काम को बीस दिन में कर सकता है। And B can do the same work in fifteen days, और बी उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है। Both A and B start the work, दोनों ए और बी मिलके काम शुरू करते हैं। And after some days B left, और कुछ दिनों बाद बी काम छोड़ के चला जाता है। कितने दिनों बाद हमें नहीं बताया हुआ, सम डेज बोला हुआ है, तो यही पूछा होगा एंड में पक्का। And A completed the remaining work in six days. अब जब बी काम छोड़ के चला गया तो काम पूरा नहीं हुआ होगा, तो जो बचा हुआ काम है उसको कौन ख़त्म करेगा? ऑब्वियसली ए, बिकॉज तीसरा कोई बंदा है नहीं इस क्वेश्चन में। तो वही पूछा है, बताओ बी कितने दिनों के बाद काम छोड़ के गया। बाकी सब चीज़ें तो बाद में, पहले फर्स्ट लाइन से क्या पता चल रहा है कि ए बीस दिन में कर रहा है और बी पंद्रह दिन में कर रहा है, तो हमें पता है एलसीएम लेना होता है। ए कर सकता है ट्वेंटी डेज़ में और बी फिफ्टीन डेज़ में, तो ट्वेंटी और फिफ्टीन का एलसीएम सिक्सटी, तो जो ये एलसीएम होता है ये टोटल वर्क होता है एज यू नो। अब ट्वेंटी कितने से सिक्सटी, थ्री ज़ा, तो ए की एफिशिएंसी आ गई थ्री चेयर्स पर डे, और फिफ्टीन कितने से सिक्सटी, फोर ज़ा, तो बी की एफिशिएंसी आ गई फोर चेयर्स पर डे। जब दोनों की एफिशिएंसी आ गई तो मैं बता सकता हूँ कि अगर ए और बी मिलकर काम करेंगे तो एक दिन में कितना काम हो रहा होगा, सात चेयर्स बन रही होंगी। तीन ए बना रहा होगा, बी चार बना रहा होगा, दोनों मिलकर काम करेंगे तो सात बन रही होंगे। अब वही लाइन सेगमेंट वाला केस कि इसको टोटल वर्क मानेंगे। हमें पता है ए और बी ने मिलकर काम शुरू किया था, तो ए और बी तो थे स्टार्टिंग में, कुछ दिन काम हुआ because they start the work and after some days B left, कुछ दिन तो काम हुआ है। मान लेते हैं यहाँ पे जाके बी चला गया। अब जब बी चला गया तो हु इज़ लेफ्ट, ए बचा और ए एंड तक काम करेगा। और हमें बताया हुआ है ए ने बचा हुआ काम कितने दिन में ख़त्म किया, छः दिन में बचा हुआ काम। तो यही तो है बचा हुआ काम, इतना करने के बाद बी चला गया था तो बचा हुआ काम तो यही है, और इसको ख़त्म किया है ए ने इन सिक्स डेज, मतलब ए से छः दिन काम करो।
ए से अगर मैं छः दिन काम कराऊँ तो बचा हुआ काम खत्म हो जाएगा, तो ए से करवा देते हैं। ए एक दिन में कितना करता है? तीन। एक दिन में बनाता है तीन चेयर्स, तो छः दिन में कितनी बनाएगा? अठारह। तो यहाँ से लेके यहाँ तक अठारह चेयर्स बन गई। टोटल थी कितनी? साठ। साठ में से अगर अठारह उस दौरान बनी है तो it means forty two इस दौरान बनी होंगी, because पूरा काम तो करवाना है। तो अगर अठारह ही बची थी बी के जाने के बाद, अगर अठारह चेयर्स ही बची थी जो ए को बनानी थी, it means forty two बन चुकी थी पहले से। वो फोर्टी टू कैसे लिखा मैंने? साठ में से अठारह माइनस करके, because पूरा काम कैसे बनेगा? फोर्टी टू प्लस अठारह। तो वो फोर्टी टू कैसे लिखेंगे? Sixty minus eighteen, because eighteen तो हो चुका है, forty two is left. And this forty two chairs जो बनानी है ये वाली, कौन बनाएगा? ए और बी मिलके। ए और बी मिलके एक दिन में कितनी बनाते हैं? सात। एक दिन में सात, तो फोर्टी टू बनाने में कितने दिन लेंगे? छः दिन। It means ए और बी ने मिलके कितने दिन काम किया? छः दिन। मिलके अगर इन्होंने छः दिन काम किया है, it means छः दिन बाद बी काम छोड़ के चला गया होगा। देखो इस क्वेश्चन में वो दो चीज़ें पूछ सकता था कि बताओ ए और बी ने मिलके काम कितने दिन तक किया, या वो पूछ सकता था कि बी कितने दिन के बाद काम छोड़ के चला गया। दोनों का सेम ही मतलब है। लॉजिकली सोच के देखो कि ए और बी ने जितने दिन मिलके काम किया है, that means उतने दिन ही तो बी शामिल था। अगर उसके बाद ए और बी ने मिलकर काम किया ही नहीं है, it means B उसी दौरान चला चुका है, जा चुका है, तो बी छः दिन काम करके जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है सिक्स डेज। बताओ कुछ ज़्यादा कैलकुलेशन करने वाली है तो बताओ मेरे को। कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन जैसे जैसे दिया वैसे वैसे पहले बनाओ। सबसे पहला काम होता है क्वेश्चन को मैथमेटिकल भाषा में लिख लेना। जो जो इन्फॉर्मेशन मुझे पता है क्वेश्चन से मिल रही है उसको रिप्रेजेंट करो डाटा की फॉर्म में ऐसे। फिर देखो कहाँ कहाँ से मैं कुछ बना सकता हूँ। जैसे सबसे पहले मैंने कैसे स्टार्ट किया, मैंने बीस और पंद्रह का एलसीएम लिया, because इसके अलावा मैं इस क्वेश्चन को नहीं पकड़ सकता था कहीं से भी। पहली लाइन से ये पता चल रहा था कि ए बीस में कर रहा है, बी पंद्रह में कर रहा है, कर तो रहे हैं बट काम क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ थी टोटल वर्क निकालना, तो मैंने टोटल वर्क निकाल लिया सिक्सटी चेयर्स। अब जब टोटल वर्क निकाल लेते हैं तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया सेकंड चीज़ क्या रहती है हमारे लिए, एफिशिएंसी। तो एफिशिएंसी कैसे निकाली जाती है कि अगर बीस दिन में साठ कुर्सियाँ बन रही हैं तो एक दिन में ज़रूर तीन बन रही होंगी, और अगर पंद्रह दिन में साठ कुर्सियाँ बन रही हैं तो एक दिन में चार बन रही होंगी। ये तो रहा अकेले अकेले वाला काम। अगर मिलके करेंगे तो सात कुर्सियाँ बन रही होंगी एक दिन में। ठीक है, यहाँ तक तो पता चल गया। अब पढ़ो आगे वाला क्वेश्चन। बोला है ए और बी ने मिलके काम शुरू किया, तो मैंने करवाया ए और बी से मिलके काम शुरू, और फिर बोला कुछ दिनों बाद बी काम छोड़ के चला गया। चलो कुछ दिनों बाद बी को भेज दिया हमने। फिर बोला बचा हुआ काम ए ने छः दिन में ख़त्म किया, तो ए से ही करवाया छः दिन काम। जैसे क्वेश्चन ने बोला था मैंने वैसे किया, अपना दिमाग बिल्कुल नहीं लगाया अभी तक। तो ए से छः दिन काम कराना है ना, छः दिन।
ए एक दिन में कितना कर रहा है? तीन। एक दिन में तीन कर रहा है, छः दिन में अठारह करेगा, तो बन गई अठारह चेयर्स। अठारह चेयर्स बन गई बी के जाने के बाद। लेकिन यहाँ तक तो टोटल काम हो जाना चाहिए था। It means अगर अठारह यहाँ बनी है तो पक्का पीछे कितनी बनी होगी? Forty two. That forty two मैंने कैसे लिखा? मैंने टोटल वर्क में से अठारह माइनस किया, वही करके तो फोर्टी टू लिख सकता हूँ मैं। तो मुझे पता चल गया कि ए और बी ने मिलके फोर्टी टू चेयर्स बनाई हैं और ए और बी एक दिन में सात बनाते हैं। अब एक दिन में सात बनाते हैं, बनानी फोर्टी टू है तो छः दिन लगेंगे। Forty two divided by seven, it means A और बी ने मिलके काम किया है छः दिन। अगर मिलके काम छः दिन किया है, इसका मतलब बी छः दिन बाद काम छोड़ के गया है। और यही पूछा था इस क्वेश्चन में। मुझे सिर्फ क्वेश्चन पढ़ के पेन उठाने की भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। बीस और पंद्रह का एलसीएम साठ, बीस कितने ज़ा सिक्सटी थ्री ज़ा, फिफ्टीन कितने ज़ा सिक्सटी फोर ज़ा, थ्री और फोर आ गई ए और बी की एफिशिएंसी। It means दोनों की कंबाइंड एफिशिएंसी हो जाएगी सेवन। बिल्कुल मैं पीछे नहीं देखूंगा। ए और बी की कंबाइंड एफिशिएंसी सेवन आ गई और मुझे बोला बी कुछ दिनों बाद काम छोड़ के गया था और बचा हुआ काम ए ने ख़त्म किया छः दिन में। अब ए से छः दिन काम करवाओ, ए एक दिन में कितना करता है? थ्री चेयर्स बनाता है, तो छः दिन में बना देगा अट्ठारह। अब सिक्सटी टोटल काम था जिसमें से अट्ठारह बना दी ए ने, it means पीछे बची forty two. And these forty two chairs will be made by both A and B together. अब ए और बी मिलके बनाएंगे फोर्टी टू, तो मेरे को पता करना पड़ेगा यार वो एक दिन में कितनी बनाते हैं। वो मैं निकाल चुका हूँ सात, एक दिन में सात तो बयालीस बनाने में लगेंगे छः दिन। तो अगर ए और बी मिलके छः दिन काम किए हैं, that does mean कि बी छः दिन के बाद काम छोड़ के गया है। इससे सिंपल मेथड कहाँ से मिलेंगे बताओ मेरे को। चलो क्वेश्चन और लेते हैं, because आज मेरा काम सिर्फ यही है कि आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाना ज़्यादा से ज़्यादा। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। ए और बी किसी काम को पैंतालीस और चालीस दिन में कर सकते हैं, मतलब ए पैंतालीस में बी चालीस में। They start the work together, दोनों मिलकर काम शुरू करते हैं और ए कुछ दिनों बाद काम छोड़ के चला जाता है। पिछले क्वेश्चन में बी गया था, यहाँ ए जा रहा है, उससे कोई फ़र्क थोड़ी पड़ता है। Then B completes the remaining work in twenty three days. अब बचा हुआ काम जाहिर सी बात है बी ही करेगा, अगर ए जा चुका है तो। वही पूछा है ए कितने दिन बाद काम छोड़ के गया था। सेम अप्रोच रहेगी हमारी। पहला काम तो वही है कि हम एलसीएम ले लेंगे जल्दी से, और एलसीएम लेने में हम दिमाग नहीं लगाएंगे बहुत ज़्यादा कि आप सोचो कि हम एलसीएम लेने में वो साइड पे लकीर डाल के ऐसे एलसीएम निकालेंगे, उससे आप फिर बाकी कैंडिडेट्स को पीछे नहीं कर सकते। आपको एलसीएम जो दिमाग में कैलकुलेट करना है, वन एटी लिया मैंने, क्या ठीक लिया है? ऐसे आपको सोचना है। जैसे दोनों से बड़ा नंबर कौन सा है, फोर्टी फाइव है ना, तो बड़े नंबर वाले का टेबल मन में पढ़ना शुरू कर दिया करो। फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी, नाइन्टी जो है फोर्टी के टेबल में नहीं आएगा। फोर्टी फाइव थ्री ज़ा वन थर्टी फाइव डेफिनेटली नहीं आएगा। फोर ज़ा वन एट्टी, लेकिन फोर्टी के टेबल में वन एट्टी नहीं आता। अब इसके आगे बहुत सारे मल्टीपल पढ़ना नहीं शुरू कर देना।
आपको पता चल गया वन एटी नहीं आता, चलो वन एटी का डबल ट्राई करते हैं, ठीक है। फिर ज़रूरी नहीं है कि फिर एलसीएम के चक्कर में ही पड़ जाना, बहुत बड़े नंबर हो तो फिर ऐसे सोच लेना जो यहाँ पे नंबर आ जाएगा चलो उसका डबल ट्राई करते हैं, तो इसका वन एटी का डबल हो जाएगा थ्री सिक्सटी, और थ्री सिक्सटी इसके टेबल में भी आता है, इसके टेबल में भी आता है, बिकॉज फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, तो चालीस इंटू नौ तीन सौ साठ, और पैंतालीस इंटू आठ भी तीन सौ साठ होता है, क्योंकि पैंतालीस इंटू चार एक सौ अस्सी है, तो पैंतालीस इंटू आठ तीन सौ साठ तो हो गई, तो तीन सौ आठ ले लेंगे हम। छोटे नंबर्स हैं तो ठीक है, बारह पंद्रह बीस है तो साठ, आठ और बारह हैं तो चौबीस, छोटे नंबर्स का तो हमें याद हो जाएगा। लेकिन कल को ऐसे कुछ टिपिकल नंबर्स आ जाएँ बीच में बड़े से, तो फिर बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी। जो बड़ा बड़ा नंबर है उसका टेबल पढ़ो मैं माइंड में कि पैंतालीस, नब्बे, एक सौ पैंतीस, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी तक भी काम नहीं बना तो फिर उसी के टेबल में मत लगे रहो, उसका डबल करना शुरू करो। फिर एक सौ अस्सी का तीन सौ साठ, तीन सौ साठ पे भी बात नहीं बनती तो मैं सात सौ बीस करता, फिर चौदह सौ चालीस करता, फिर डबल करते जाओ, हो जाता है ऐसे। तो यहाँ लेंगे हम थ्री सिक्सटी, और मैं बता चुका हूँ थ्री सिक्सटी कैसे बना, फोर्टी फाइव एट ज़ा और फोर्टी नाइन ज़ा, तो ये एक एक दिन का काम होता है। These are efficiencies. Total work भी आ गया, एफिशिएंसी भी आ गई, क्वेश्चन मेरा बन गया। अब सिर्फ थोड़ा सा दिमाग लगाना है, मतलब मेन चीज़ यही होती है हर क्वेश्चन में कि टोटल वर्क पता कर लो और एफिशिएंसी पता कर लो। Once these two things are in my mind, फिर क्वेश्चन में वो कुछ भी पूछ ले मैं हर एक चीज़ का आंसर कर सकता हूँ, बिकॉज ये दो चीज़ें तो इंपॉर्टेंट हैं और ये आने वाले क्वेश्चंस में आपको निकालने में दिक्कत होगी। अभी तो ये वाली टाइप चल रही है तो मज़े से निकलते जाएंगे, बट पेपर में ऐसा क्वेश्चन भी आता है जब ऐसे डेज नहीं दिए होते सीधे सीधे। फिर भी बताऊंगा मैं, टाइम एंड वर्क तो मेरा काम है आपको सिखाना पूरे तरीके से। जितनी चीज़ें मेरे दिमाग में फीड है ना, इतनी आपके दिमाग में भी करवानी है, तभी तो मैं सही टीचर हूँ, नहीं तो ऐसे तो बथेरे मार्केट में टीचर फिर रहे हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि यार अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है ना, हमारा टीचिंग का मेथड पसंद आता है ना, तो मेक श्योर कि यार आगे फॉरवर्ड किया करो किसी को, बताओ कि यार ये अच्छा पढ़ाते हैं। आप ही तो करोगे हमारी मार्केटिंग, और कौन करेगा? हमारे सब्सक्राइबर किस लिए हैं? अगर आपको चीज़ें पसंद आ रही हैं तो आगे भेजो लोगों को, डेफिनेटली उनको भी पसंद आएंगी। ऐसे सर्कल बढ़ता है, अपने तक ही मत रखो कि मैं ही सिलेक्शन ले लेता हूँ। Again line segment total work मान लेंगे, और बोला था ए और बी ने मिलकर काम शुरू किया, करवा देते हैं। और इस बार काम छोड़ के कौन गया है? ए, तो यहाँ पे ए चला गया। अब ए कितने दिन तक काम करके गया ये नहीं पता, लिखा हुआ है A leaves after some days. अब सम डेज वाला क्वेश्चन होता तो नहीं पता होता ए कितने दिन बाद काम छोड़ के गया, लेकिन इतना पता है बचा हुआ काम बी ने तेईस दिन में ख़त्म किया। ये जो काम था बी ने किया, कितने दिन में किया? ट्वेंटी थ्री डेज में किया। तो बस यहीं से क्वेश्चन बन गया कि बी से करवा दो तेईस दिन काम, तो बी एक दिन में कितनी बनाता है? नाइन चेयर्स, ट्वेंटी थ्री डेज में बनाएगा ट्वेंटी थ्री इंटू नाइन, और ट्वेंटी थ्री इंटू नाइन होता है टू ज़ीरो सेवन।
कैलकुलेशन में तो फंसना ही नहीं है। देखो ट्वेंटी थ्री इंटू नाइन मुश्किल कैलकुलेशन है, बट ट्वेंटी थ्री इंटू टेन तो पता है आपको। Twenty three into ten is two thirty. Two thirty में से एक मल्टीपल कम कर लो तो तीस में से तेईस जाएंगे सात, तो दो सौ सात आंसर। माइंड में कैलकुलेशन करनी है, मल्टीप्लाई करने नहीं बैठना। आपको बाकी कैंडिडेट्स को पीछे छोड़ना है। तो वो यही तरीके हैं कि कैलकुलेशन फास्ट कर लो और तरीके आपके बिल्कुल सटीक होने चाहिए। क्वेश्चन पढ़ा, टाइप पहचानी और मेथड पता चल गया हमें कि कैसे करना है। बस हमने ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। पकी पकाई टाइप्स हैं ये, और यही पेपर में रिपीट होती हैं बार बार। ये वाली तो दिख जाएगी आपको, हर दूसरे तीसरे पेपर में ये क्वेश्चन आते हैं इस टाइप के। डाटा ज़रूर चेंज होगा, तो डाटा तो चेंज होना भी चाहिए। अगर यही क्वेश्चन पेपर में आ जाए तो फिर क्या फ़ायदा, वो कोई एग्ज़ाम थोड़ी हुआ। टू ज़ीरो सेवन चेयर्स बन गई आउट ऑफ थ्री सिक्सटी, तो तीन सौ साठ में से दो सौ सात माइनस कर दो तो आपको पता चलेगा कितनी चेयर्स रहेगी, वन फिफ्टी थ्री। अब आप जानते हो ये वन फिफ्टी थ्री चेयर्स कौन बनाने वाले हैं, ये ए और बी बनाने वाले हैं। और ए और बी की कंबाइंड एफिशिएंसी इस बार मैंने नहीं लिखी, बट कोई बात नहीं, ए आठ बना रहा है, बी नौ बना रहा है, दोनों मिलकर सत्रह बना रहे हैं। कंबाइंड एफिशिएंसी भी आपको स्टार्टिंग में ही लिख लेनी चाहिए, बट बाद में लिखो, कोई इशू नहीं है। एक दिन में बना रहे हैं सेवनटीन, दोनों जब मिलकर काम कर रहे हैं, बनवानी कितनी वन फिफ्टी थ्री। तो सेवनटीन का टेबल अगर आपको आता है तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं आता तो डिवाइड करके करो। सेवनटीन नाइन से वन फिफ्टी थ्री होता है, तो नौ दिन में बना देंगे। अब अगर नौ दिन ही इन्होंने मिलके काम किया है, that means कि ए काम छोड़ के नौ दिन बाद गया। Nine days is your answer. कुछ भी नहीं है क्वेश्चंस में, कैलकुलेशन देखो क्या थी, कुछ भी नहीं थी। बट यही किसी नॉर्मल बच्चे ने करना हो तो उसके लिए तो बहुत हार्ड है। सबसे पहले उससे ये एलसीएम ही नहीं निकलने वाला पैंतालीस और चालीस का। अगर वो ये तीन सौ साठ निकाल लेगा फिर वो यहाँ फंसेगा, उससे ये दो सौ सात नहीं लिखा जाएगा। दो सौ सात लिखेगा तो फिर वो तीन सौ साठ में से दो सौ सात माइनस करके वन फिफ्टी थ्री नहीं लिख पाएगा। वन फिफ्टी थ्री लिख लेगा तो फिर उससे ये सेवनटीन से डिवाइड नहीं होगा। तो सबसे पहली चीज़ मैथ पढ़ने के लिए टेबल्स, स्क्वायर्स और क्यूब्स, इन तीन चीज़ों पे पकड़ है तो आपको मैथ में कोई नहीं हरा सकता। और ये तीन चीज़ें जब तक नहीं आएंगी तो मैथ से मुश्किल सब्जेक्ट कोई नहीं आपके लिए, क्योंकि आप क्वेश्चन करने बैठोगे, कैलकुलेशन में फंस जाओगे, और जब किसी क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम लगेगा आप इरिटेट हो जाओगे और आप बोलोगे मैं नहीं कर रहा मैथ। रास्ते तो मैं आपको अच्छे बता रहा हूँ, बट आपकी कैलकुलेशन मैं नहीं इंप्रूव करवा सकता। वो सब आपके ऊपर है, कैलकुलेशन कैसे इंप्रूव करनी है। इसकी कोई ट्रिक्स नहीं है कि मैं बोलूँ कि मल्टीप्लाई करना सिखा देता हूँ आपको। हर बच्चे का अपना तरीका मल्टीप्लाई करने का। अभी किसी छोटे बच्चे को देखो तो वो ऐसे देख रहा होता है, टू ट्वेंटी फाइव से अगर फिफ्टी है तो टू ट्वेंटी सिक्स से फिफ्टी टू होगा। मतलब उसको बीच बीच की चीज़ें याद हैं कि पच्चीस से करो तो पचास बन जाता है। तो उससे अगर मैं पूछूंगा टू इंटू ट्वेंटी सिक्स क्या होता है तो वो दो ऐड कर लेगा। तो हर एक का कैलकुलेशन करने का अलग तरीका है। मैं अपना तरीका किसी के ऊपर अप्लाई नहीं करवा सकता ज़बरदस्ती कि मैं कैसे करता हूँ। आपकी अपनी होंगी अप्रोचेज़ कि मैं कैसे मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ, जैसे मर्जी करो। I just want कि आपको मेथड आना चाहिए, कैलकुलेशन में आपकी प्रैक्टिस काम आएगी बस।
ये कोई मैंने तेईस का टेबल कभी ज़िंदगी में याद नहीं किया, ना चौबीस का। यूज़ करता गया पे हर क्वेश्चन में ये टेबल्स यूज़ होते हैं। किसी में बीस का हो रहा है, किसी में अठारह का हो रहा है, किसी में उन्नीस का हो रहा है। जब आप बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे ऑटोमेटिकली आपकी कैलकुलेशन इंप्रूव हो जाएगी। प्लस बहुत सारे ऐप्स भी हैं आजकल कि आप अलार्म लगा सकते हो इस प्रकार से कि जब तक आप कोई पज़ल सॉल्व नहीं करोगे या मैथ का क्वेश्चन सॉल्व नहीं करोगे वो अलार्म बंद ही नहीं होगा। तो ऐसे स्मार्ट ऐप्स भी आ चुके हैं आजकल। प्लस कैलकुलेशन वाले भी काफ़ी ऐप्स आ चुके हैं कि आप अपने दोस्तों के साथ ऑनलाइन गेम्स खेल सकते हो कैलकुलेशन वाली। बट हमें तो पबजी वगैरह खेलनी पसंद है, हम क्यों ये सब मैथ पढ़ें। बट डेडिकेटेड स्टूडेंट्स हैं जो जिनको सिलेक्शन चाहिए वो डेफिनेटली अपनी कैलकुलेशन सुधारें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब आपको क्वेश्चन पढ़ के पता चल रहा होगा कि टाइप चेंज हो चुकी है। ए और बी मिलके किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं। ए प्लस बी का मतलब होता है ए और बी मिलके काम कर रहे हैं, किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं अगर करें तो, लेकिन ऐसा कर नहीं रहे। ए काम कर रहा है ढाई दिन और बी काम कर रहा है साढ़े आठ दिन। ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि ए किसी काम को ढाई दिन में कंप्लीट कर सकता है। क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़नी है अच्छे से। क्या लिखा है कि A can complete a piece of work in two and half days? नहीं ना, लिखा है A works for two and half days, मतलब ए ढाई दिन काम करता है और बी साढ़े आठ दिन काम करता है तो आधा काम कंप्लीट हो जाता है। Then half of the work has been completed. अगर ऐसा हो कि ए ढाई दिन काम करे और बी साढ़े आठ दिन काम करे तो कितना काम खत्म हो जाता है? आधा। तो बोला बताओ बी अकेला इस काम को कितने समय में ख़त्म करेगा? अब ऐसा क्वेश्चन अगर हमने नहीं किया घर पे तो हम एग्ज़ाम में नहीं बना सकते, बिकॉज हमें पिछली टाइप तो पता चल गई कि उसके भी डेज दिए होंगे, उसके भी डेज दिए होंगे, एलसीएम लेंगे ख़त्म। यहाँ एलसीएम कैसे लें? यहाँ तो एक ही वैल्यू है दस, और दस का एलसीएम एक वैल्यू को थोड़ी एलसीएम होता है, एलसीएम के लिए एटलीस्ट दो वैल्यू तो चाहिए। अब गलती से भी ढाई और साढ़े आठ को इसके साथ मत मिला लेना, वो ढाई और साढ़े आठ अलग फैक्टर्स हैं, वो सेकंड केस बन रहा है। ए और बी मिलके काम करते तो दस दिन में हो जाता, लेकिन काम ख़त्म करने का एक और तरीका अपनाया है इन्होंने। कैसे? ए ने कहा मैं ढाई दिन काम करता हूँ, बी ने कहा मैं साढ़े आठ दिन काम करता हूँ, तो इस तरीके से आधा काम हो पाया। आधे से कोई क्लैरिटी नहीं होती हमें, हमें इस तरीके से भी इनको पूरा काम करवा के दिखाना है। देखो काम करवाने के अब दो तरीके बन चुके हैं, तो मैं भी दो बना लेता हूँ। पहला वाला तो सिंपल है कि ए और बी कितने समय में कर देंगे? दस दिन में। ए और बी कर देंगे दस दिन में। दूसरा क्या है कि ए से काम करवाओ ढाई दिन और बी से काम करवाओ साढ़े आठ दिन, तो कितना काम कर देंगे? हाफ।
ये तो पूरा काम करके दे रहे हैं, ये दस दिन में मुझे पूरा काम करके दे रहे हैं, लेकिन वो इस तरीके से मुझे आधा काम करके दे रहे हैं। मुझे आधा नहीं करवाना, मुझे अभी इनसे पूरा करवाना है। आप खुद बताओ, अगर आप आधा काम पाँच दिन में करते हो तो पूरा काम कितने दिन में करोगे? दस दिन में करोगे कि नहीं? अगर आधे का डबल कर रहे हो तो समय भी डबल लगेगा। पाँच पेज लिखने में दो घंटे लगे तो दस पेज लिखने में चार घंटे लगेंगे। अगर आप काम डबल कर रहे हो तो टाइम भी डबल हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे मैं हाफ काम नहीं करवाना चाहता हूँ, मैं पूरा काम करवाना चाहता हूँ। तो मुझे ए से ढाई के बदले पाँच दिन काम करवाना पड़ेगा कि नहीं? ढाई का डबल पाँच होता है। सिमिलरली मुझे बी से सतारह दिन काम करवाना पड़ेगा, साढ़े आठ का डबल सतारह होता है। तो अगर मैं ए से पाँच दिन काम करवा लूँ और बी से सतारह दिन काम करवा लूँ तो फिर ये हाफ काम नहीं पूरा होगा, फिर ये कंप्लीट कर देंगे काम। मानते हो इस बात को कि नहीं? मेरे को हाफ से कुछ नहीं समझ आ रहा था क्योंकि ये तो पूरा काम करके दे रहे थे, वहाँ आधा क्यों लूँ मैं, वहाँ भी मैंने पूरा करवाना है। तो कोई बंदा आधा काम ढाई दिन में कर रहा है तो पूरा पाँच दिन में कर देगा, और दूसरा आधा काम साढ़े आठ में करके दे रहा था तो पूरा सतारह में कर देगा। It means इस तरीके से भी मेरा काम पूरा हो रहा है और इस तरीके से भी मेरा काम पूरा हो रहा है। क्या काम अलग अलग है? काम तो सेम है। चाहे ए और बी से मिलके दस दिन में काम करा दूँ या इस तरीके से काम ख़त्म करवा दूँ कि ए से पाँच दिन कराऊँ, बी से सतारह दिन कराऊँ, तब भी तो मेरा वही काम ख़त्म हो रहा है जो पहले वाले बंदे कर रहे हैं। काम सेम है कि नहीं? और अगर काम सेम है तो आप काम को इक्वेट कर सकते हो। मतलब कि ए और बी जो काम दस दिन में करके दे रहे हैं वही काम इस तरीके से भी कंप्लीट हो रहा है कि ए पाँच दिन करे और बी सेवनटीन डेज करे। बस इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और हमें ए और बी की एफिशिएंसी के बारे में कुछ आइडिया मिल जाएगा। तो इसको खोलोगे तो क्या बनेगा? Ten into A ten A, ten into B ten B, five A plus seventeen B. अब ये जो डेज डेज है इसकी कोई ज़रूरत नहीं लगाने की, हमें वैल्यू से मतलब है। तो आप देखोगे यहाँ से पाँच ए और यहाँ से पाँच ए कैंसिल, पाँच ए यहाँ से गए, पाँच यहाँ से गए, पाँच ही बचेंगे। दस बी यहाँ से जाएंगे, दस बी यहाँ से जाएंगे, दस इधर से गए, दस इधर से गए, सात ही बचे। आपको पता नहीं is equal to के दोनों साइड सेम चीज़ें कैंसिल हो जाती हैं। तो मेरे पास रह गया फाइव ए बराबर सेवन बी। यहाँ से अगर मैं ए और बी की रेशो निकालूँ तो वो आ जाएगी सात बटे पाँच। ये जो ए और बी की यहाँ से रेशो आई है, this is their efficiency, कि ए एक दिन में सात चेयर्स बना रहा है, बी एक दिन में पाँच चेयर्स बना रहा है। जब एफिशिएंसी निकल गई तो मुझे पता था कि ये दोनों मिलकर कितने दिन में काम काम ख़त्म कर सकते हैं, दस दिन में। दिन पता है मुझे, एफिशिएंसी यहाँ पे पुट करूँगा तो टोटल वर्क निकल जाएगा।
टोटल वर्क कैसे निकलेगा कि मुझे ए और बी की वैल्यू पुट करनी है जो कि मैं निकाल चुका हूँ। ए की आ गई सात, बी की आ गई पाँच, तो सात प्लस पाँच बारह, और बारह इंटू दस कितना होता है एक सौ बीस। एक सौ बीस चेयर्स आ गया मेरा टोटल वर्क। अब जब टोटल वर्क पता है तो देखो ये काम किससे करवाना है। बोला in how many days will B do this work alone. B अकेला इस 120 चेयर्स को कितने समय में बनाएगा। तो बी की एफिशिएंसी देखो, बी एक दिन में पाँच बनाता है, एक दिन में पाँच बनाता है, 120 बनाने में 120 बटे पाँच दिन लेगा। तो पाँच के टेबल से 120 काट दो, फाइव वन ज़ा फाइव ट्वेंटी फोर ज़ा, तो चौबीस दिन इस क्वेश्चन का आंसर है। आपको देखने में बड़ा लेंथी लग रहा होगा बट इतना है नहीं। क्या किया मैंने, मैंने क्वेश्चन में देखा कि ए और बी किसी काम को कितने दिन में करके दे रहे थे, दस दिन में। और फिर बोला था कि ए अगर ढाई दिन काम करे और बी साढ़े आठ दिन काम करे तो आधा काम खत्म हो जाता है। मैंने कहा आधा नहीं करवाना मेरे को, मेरे को तो पूरा करवाना है। तो ए से मैंने ढाई के बदले पाँच दिन काम कराया और बी से मैंने साढ़े आठ के बदले सतारह दिन काम कराया। तो क्या इस तरीके से मेरा काम खत्म हो गया? बिल्कुल हो गया। इन्होंने भी वही वाला काम करके दिया जो ए और बी ने मुझे दस दिन में करके देना था। तो मैंने वर्क को इक्वेट किया, क्योंकि जब सेम ही चीज़ है तो इक्वेट करने में कोई इशू नहीं है मेरे को। तो बस ये इक्वेशन सॉल्व की मैंने कि ए प्लस, सॉरी मैंने ए इंटू बी लिख दी है, ए प्लस बी आएगा यहाँ पे। हाँ, ए प्लस बी कर रहे हैं ना दस दिन, तो ए प्लस बी से दस दिन काम करवाया, ए से पाँच दिन काम करवाया और बी से सतारह दिन काम करवाया। तो सिमिलर फैक्टर्स काट दिए मैंने, पाँच ए यहाँ से काट दिए, पाँच ए यहाँ से काट दिए, तो पाँच ए बचे, दस बी यहाँ से काट दिए, दस बी यहाँ से काट दिए, सात बी बचे। तो ए और बी की रेशो आ गई सात बटे पाँच। मैंने कहा जो ये रेशो आती है ये एफिशिएंसी की होती है, मीन्स ए जो है वो सात कुर्सियाँ बनाता है एक दिन में और बी पाँच। अब एफिशिएंसी निकल गई, ये उल्टा क्वेश्चन है, इसमें पहले एफिशिएंसी निकली, एफिशिएंसी निकली तो मुझे टोटल वर्क निकालना पड़ेगा। जिन क्वेश्चनों में एलसीएम वाला मेथड लगता है ना उसमें पहले टोटल वर्क निकलता है, बाद में एफिशिएंसी निकलती है। इन क्वेश्चनों में पहले एफिशिएंसी निकलती है, बाद में टोटल वर्क निकालना पड़ता है। तो टोटल वर्क निकालने के दो रास्ते थे, यहाँ तो मैं वैल्यू यहाँ पुट कर देता, यहाँ मैं वैल्यू यहाँ पुट कर देता, ये ज़्यादा ईजी था बिकॉज इसमें ए प्लस बी में सीधी वैल्यू पुट करनी थी। यहाँ पहले ए की वैल्यू में सात रखता, सात इंटू पाँच पैंतीस करता, फिर बी की वैल्यू रखता, बी की वैल्यू पाँच, तो पाँच इंटू सत्रह, पाँच इंटू सत्रह इज़ एट्टी फाइव। फिर मैं इन दोनों को ऐड करता, एट्टी फाइव प्लस थर्टी फाइव, फिर जाके एक सौ बीस बनता, बनता एक सौ बीस ही। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि इस तरीके से गलत आएगा, but you must adopt the easiest way. Exam में आपके मेथड इतने अच्छे होने चाहिए, आपका रास्ता इतना सरल होना चाहिए कि मतलब बाकी कैंडिडेट्स अभी पेपर कर रहे हो और आपका ख़त्म हो जाए, मज़ा आ जाए।
तो टोटल वर्क कैसे निकलेगा? ये यहाँ वैल्यू पुट करो, मैं कह रहा हूँ वहाँ भी कर सकते हो बट यहाँ करो, यहाँ ए और बी की सीधी वैल्यू पुट हो जाएगी ना, सात और पाँच बारह, तो बारह को दस से मल्टीप्लाई करोगे एक सौ बीस आ गया टोटल वर्क। मेरे से टोटल वर्क तो पूछा नहीं है, मेरे से पूछा बी अकेला पूरे काम को कितने समय में ख़त्म करेगा। बी की एफिशिएंसी पाँच है, मतलब एक दिन में पाँच कुर्सियाँ बनाता है, एक सौ बीस बनाने में चौबीस दिन लेगा। एक और क्वेश्चन ऐसे ही करवाता हूँ ताकि आपको और क्लैरिटी हो। टाइम एंड वर्क की धज्जियाँ दे देंगे हम, और ऐसी हर चैप्टर की देंगे, पेशेंस रखनी है बस। एवरेज भी पढ़ाऊँगा, मिक्सचर भी पढ़ाऊँगा, एलिगेशन भी पढ़ाऊँगा, बोलोगे तो एडवांस मैथ भी पढ़ाऊँगा, algebra, trigonometry, geometry, mensuration, permutation combination, probability, differentiation, integration बोलोगे वो भी पढ़ाऊँगा। मैथ में कुछ भी डिमांड करो आप, बस ये है कि टाइम लगेगा हर चीज़ को। आप बोलोगे ये कल ही सब कुछ मिल जाए, नॉट पॉसिबल, बंदा एक ही है करने वाला। बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन की तरह लिया, जस्ट वैल्यूज चेंज की मैंने। दो क्वेश्चन वैसे मैं लेता नहीं हूँ एक टाइप के, बट आपको फिर प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन मिलेंगे नहीं कहीं और से, तो मैं चाहता हूँ कि चलो यहीं पे क्लैरिटी हो जाए ज़्यादा। ए और बी किसी काम को चौदह दिन में कर सकते हैं, बट उन्होंने ऐसा किया नहीं। ए ने काम किया साढ़े तीन दिन और बी ने काम किया साढ़े ग्यारह दिन, तो आधा काम ख़त्म हो गया। तो वही पूछा है बी अकेला के पूरे काम को कितने समय में कंप्लीट कर सकता है। वैसे ही लिखेंगे कि अगर ए प्लस बी करना चाहते तो चौदह दिन में कर सकते थे। एक तरीका था काम को ख़त्म करने का। अगेन इस क्वेश्चन में एलसीएम तो नहीं ले सकते ना, बिकॉज दो फैक्टर है ही नहीं मेरे पास। लेकिन इन्होंने दूसरा तरीका अडॉप्ट किया काम करने का कि ए ने काम किया साढ़े तीन दिन और बी ने काम किया साढ़े ग्यारह दिन, तो इस तरीके से कितना काम ख़त्म हो गया, हाफ। अगेन हाफ नहीं करवाना, कल को हो सकता है बोलें कि एक क्वार्टर काम ख़त्म हो गया, मतलब वन फोर्थ, तो फिर चार से मल्टीप्लाई कर लेना। मतलब अभी तो हाफ वाले क्वेश्चन कर रहे हैं तो मैं डबल से कर दूंगा, मतलब ए से साढ़े तीन की जगह सात दिन काम करवाऊंगा। कल को ज़रूरी नहीं है हाफ ही आए क्वेश्चन में, कुछ भी हो सकता है, तो अकॉर्डिंगली चेंज करना भी आना चाहिए आपको। तो मैंने आधा काम नहीं करवाना, मैंने पूरा करवाना है। तो पूरा तभी पॉसिबल है जब मैं इनके डेज डबल कर दूँ। जो बंदा साढ़े तीन दिन काम कर रहा है उससे सात दिन करवा लेता हूँ, और जो साढ़े ग्यारह दिन कर रहा है उससे तेईस दिन करवा लेता हूँ। तो इस तरीके से भी क्या अभी हाफ ही का काम कंप्लीट होगा? बिल्कुल नहीं, अब तो पूरा काम हो गया, complete work has been done. अब जब पूरा काम हो गया तो पूरा काम करने का एक तरीका ये भी था और एक तरीका ये है, तो दोनों तरीके से अगर सेम ही काम हो रहा है तो इक्वेट करो। A plus B into fourteen is equal to A into seven plus B into twenty three. Solve करेंगे इसको, ये बन जाएगा fourteen A plus fourteen B is equal to seven A plus twenty three B.
सेवन ए यहाँ से गए, सेवन ए यहाँ से गए, सात ही बचे, चौदह बी यहाँ से गए, चौदह बी यहाँ से गए, नौ बचे। तो क्या इक्वेशन बच गई, सेवन ए बराबर नाइन बी। तो ए और बी की रेशो आ जाएगी नाइन बाय सेवन। मैंने कहा जो ये रेशो आती है this is their efficiencies. A nine chairs per day बनाता है, बी सेवन चेयर्स पर डे बनाता है। एफिशिएंसी आ गई। अब टोटल वर्क निकालते हैं, तो टोटल वर्क यहाँ से निकालो, ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। तो ए और बी की वैल्यू है मेरे पास नौ और सात सोलह, तो सोलह इंटू चौदह chairs. No need to multiply कि मैं इसका आंसर निकालूँ, मुझे क्या करना है, टोटल वर्क पूछा मेरे से, तो मैं सोलह को चौदह से मल्टीप्लाई क्यों करना बैठूँ, क्यों टाइम वेस्ट करूँ अपना पेपर में, रहने दो ऐसे। किससे काम खत्म करवाना है ये पूरा का पूरा बी से। तो बी की एफिशिएंसी कितनी है, बी की एफिशिएंसी है सात, तो इसको टोटल वर्क को सात से डिवाइड करवाना पड़ेगा। अब फ़ायदा हुआ ना नहीं मल्टीप्लाई करने का, सात से चौदह कट जाएगा और मेरा आंसर सीधा सीधा निकल जाएगा। सेवन वन ज़ा सेवन टू ज़ा, तो बी बत्तीस दिन में पूरा काम खत्म कर देगा। बत्तीस दिन इस क्वेश्चन का आंसर है। You have to play smart. एक बेवकूफ़ बच्चा ऐसा कर सकता है कि वो सोलह को चौदह से मल्टीप्लाई करे और लिखे दो सौ चौबीस, फिर दो सौ चौबीस को सात से काटने की कोशिश करे। टाइम कंज्यूमिंग होगा कि नहीं होगा? आपने देखा यार मेरे से टोटल वर्क तो पूछ नहीं रहा, तो why should I multiply sixteen with fourteen. यहाँ तो सोलह इंटू चौदह पता हो आपको मेरी तरह कि दो सौ चौबीस होता है, तो फिर तो चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट एज़ यूजुअल सोलह का टेबल कहाँ आता होगा, चलो आता भी होगा तो दस तक आता होगा, चौदह तक तो नहीं आता होगा। तो मैंने कहा छोड़ो सोलह इंटू चौदह रहने दो, क्या प्रॉब्लम है। काम करवाना किससे है, बी से, बी की एफिशिएंसी है सात, तो डिवाइडेड बाई सात ही तो करते हैं। डिवाइड करके तो पता चलता है कि ये काम पूरा कितने दिन में ख़त्म होगा। जैसे आपको बीस चेयर्स बनानी है और आप एक दिन में दो बनाते हो तो दस दिन लगेंगे ना, तो बीस डिवाइडेड बाई दो ही तो किया, तो सात से डिवाइड करना था, सेवन वन ज़ा सेवन टू ज़ा सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दिन लगेंगे बी को पूरा काम खत्म करने में। अब अगेन टाइप चेंज करते हैं और दो क्वेश्चन कुछ और लेते हैं। लगभग ये पिछले क्वेश्चन जैसे ही है, हल्का सा फ़र्क है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ टाइप चेंज है, हालांकि टाइप में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। मतलब इसमें भी काम करने के उन्होंने दो तरीके अपनाए। पहला था कि ए और बी मिलके करते तो पाँच दिन में हो जाता, नहीं किया मिलके। बोल रहे हैं अगर ए अपनी एफिशिएंसी डबल कर ले, इफ़ ये एक इमेजिनरी केस है, ऐसा बना सकते हो आप कि if A works with twice his efficiency, मतलब ए ने कुछ एफिशिएंसी से पिछले केस में भी काम किया होगा। मान लो पिछले केस में ए बना रहा होगा दस चेयर्स, तो अब ए को बनाने का मन कर रहा है बीस, मतलब ए ने अपनी एफिशिएंसी कर ली डबल, और बी अपनी एफिशिएंसी को कितना कर ले वन थर्ड, मतलब अगर वो पहले थ्री चेयर्स बना रहा था तो अब सिर्फ एक बनाए। बी ने अपनी एफिशिएंसी घटा ली और ए ने अपनी एफिशिएंसी बढ़ा ली। तो इस तरीके से काम जो है सिर्फ तीन दिन में ख़त्म हो जाएगा। हाँ पूरा काम है इस बार, इस बार आधा नहीं है, तो डबल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बताओ ए अकेला पूरे काम को कितने दिन में कर सकता है? तो ए अकेला मैं तब बता पाऊँगा जब मुझे पता चले कि पूरा का पूरा काम है क्या और ए की एफिशिएंसी क्या है। मेन मोटिव रहेगा टोटल वर्क निकालना और ए की एफिशिएंसी निकालना। तरीका मैं वही फॉलो करने वाला हूँ, मैं हर क्वेश्चन में तरीका चेंज नहीं करता हूँ।
एक अप्रोच पकड़ लेता हूँ और देखता हूँ वो मैक्सिमम कहाँ से कहाँ तक लग सकती है। मतलब इस क्वेश्चन को करने का मे बी इससे अच्छा शॉर्टकट हो, बट बहुत सारे तरीके आपके दिमाग में बैठेंगे नहीं। बेटर ऑप्शन यही रहता है कि एक अच्छा तरीका पकड़ो और उसको ज़्यादा से ज़्यादा जगह अप्लाई करना शुरू करो, उससे आपकी कमांड ऑटोमेटिकली बन जाएगी। तो ए प्लस बी चाहते तो पाँच दिन में पूरा काम ख़त्म कर सकते थे, बट ऐसा नहीं हुआ। ए ने अपनी एफिशिएंसी डबल कर ली, मतलब अगर वो पहले वो ए था तो अब वो बन चुका है ट्वाइस ए। डबल करने का तो ये मतलब होता है। बी ने अपनी एफिशिएंसी वन थर्ड कर ली, मतलब अगर वो पहले बी था तो अब वो बन गया बी बटे थ्री, बी अपॉन थ्री बन गया ना वो अब। तो इस तरीके से काम ख़त्म होता है जी तीन दिन में। मतलब ये अगर ऐसे काम करें तो काम तीन दिन में हो जाएगा, ठीक है। ये भी लोग काम कर रहे थे, वो भी लोग काम कर रहे हैं, काम तो सेम ही कर रहे हैं, वही वाला काम कर रहे हैं। तो इन दोनों को करो इक्वेट, तो ये बन जाएगा A plus B into five is equal to two A plus B by three into three. तो सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा five A plus five B is equal to six A plus three से थ्री कट जाएगा बी। तो पाँच ए यहाँ से गए, पाँच ए यहाँ से गए, एक ए बचेगा, एक बी यहाँ से गया, एक बी यहाँ से गया, चार बी बचेंगे। तो बी बाय ए का क्या रेशो आ जाएगा, बी बाय ए का रेशो आ जाएगा वन बाय फोर। देखो इस पर बी इस साइड था, तो बी इस साइड था तो बी अपनी जगह रहा, ए इसके नीचे आ गया, ए नीचे आ गया, लेकिन सामने क्या बचा था, सामने कुछ भी नहीं बचा, वन ही बचा, बिकॉज ये एक ए ही बचा था ना यहाँ पर, एक ए, तो ए के साथ वन तो था, ये बी और ये चार बी तो कट चुके थे, ये तो है ही नहीं इस टाइम पे यहाँ पे। आपको अगर ऐसे कैलकुलेशन करने में प्रॉब्लम होती है तो आप एक साइड पे भेज दिया करो सेम चीज़ों को। जैसे आप कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, आप सिक्स ए में से फाइव ए माइनस करवाते और पाँच बी में से ये वाला बी माइनस करवाते, तो आप बोलते हैं पाँच बी माइनस बी चार बी, तो आप ये यहाँ लिख रहे होते हैं four B is equal to A, तो ए बाई बी आपका आ रहा होता फोर बाई वन, तो मैंने बी बाई ए निकाल दिया one by four. Order matter नहीं करता मेरे लिए, मेरे लिए मैटर करता है बी की एफिशिएंसी दिख रही है मुझे और मुझे ए की एफिशिएंसी दिख रही है। मुझे एफिशिएंसी चाहिए कि बी एक चेयर पर डे बनाता है, ए चार चेयर्स पर डे बनाता है। जब दोनों की एफिशिएंसी पता चल गई तो टोटल वर्क निकालो, यहाँ वैल्यू पुट करो, बेटर ऑप्शन है। ए प्लस बी की वैल्यू चाहिए, तो ए प्लस बी कितना, पाँच, ए चार है, बी एक है, तो ए प्लस बी पाँच, तो टोटल वर्क आ जाएगा पाँच इंटू पाँच विच इज़ इक्वल टू पच्चीस।
अब ये पच्चीस चेयर्स किससे बनवानी है? ए से। ए एक दिन में कितनी बनाता है? चार। पच्चीस बनाने में कितना समय लगेगा? पच्चीस बटे चार। और पच्चीस बटे चार कितना होता है? सिक्स वन बाई फोर। तो six one by four days इस क्वेश्चन का आंसर है। चाहो तो इसको आवर्स में भी कन्वर्ट कर सकते हो, मतलब छः दिन तो पूरे पूरे लग रहे हैं, लेकिन सातवां दिन पूरा पूरा नहीं लग रहा, उसका सिर्फ एक चौथाई हिस्सा, और एक दिन का वन फोर्थ हिस्सा कितना होता है? छः घंटे। Because पूरे दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस। तो चौबीस को चार हिस्सों में बांट लो, तो छः छः के ही तो बनेंगे चार। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन देखना पड़ेगा आपको कैसे दिया हुआ है। एक तरीका ये है, दूसरा तरीका सिक्स पॉइंट टू फाइव भी रह सकता है, और तीसरा तरीका रह सकता है six days and six hours. Six hours कैसे कि छः दिन तो पूरे पूरे लग रहे हैं, सातवें दिन का एक बटे चार हिस्सा, एक बटे चार हिस्सा तो पूरे दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस घंटे होते हैं। चौबीस को चार से डिवाइड करोगे छः घंटे ही आएगा। तो ऑप्शन देख लेना कैसे है, ये नहीं सोचना कि हमने तो ये पढ़ा हुआ तो ये कैसे बना लेंगे, इतना तो समझते हो आप कि डेज़ के आवर्स कैसे बनाते हैं। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं ऐसे ही, और फिर नेक्स्ट वीडियो में और टाइप लेके आऊँगा मैं आपके लिए। आज की वीडियो का क्वेश्चन नंबर सिक्स, ए और बी किसी काम को पाँच दिन में कर सकते थे, लिखा हुआ है। ए अगर अपनी एफिशिएंसी डबल कर ले और बी अगर अपनी एफिशिएंसी आधी कर ले तो काम ख़त्म होगा चार दिन में। तो बताओ ए और बी इस काम को अकेले अकेले कितने समय में कर सकते हैं? मतलब दोनों का पूछ लिया, दोनों की एफिशिएंसी चाहिए और टोटल वर्क चाहिए। सेम मेथड कि ए प्लस बी पाँच दिन में कर सकते थे, लेकिन काम करने का तरीका इन्होंने बदल दिया, तो बाद में मैंने इनको इक्वेट ही करना है, तो मैं इस बार सीधा इक्वेट कर रहा हूँ। Because जब आप एक टाइप पे प्रैक्टिस ज़्यादा कर लोगे तो फिर आप पेपर में ऐसे बनाओगे नहीं, फिर आप सीधा इक्वेट करोगे। किसके बराबर इक्वेट करना है? ए की एफिशिएंसी क्या कर दो डबल। तो पहले अगर वो ए था तो अब वो ट्वाइस ए बन चुका है, और बी की एफिशिएंसी क्या कर दो आधी, पहले अगर वो बी था तो अब वो बी बाई टू बन चुका है। तो इस तरीके से कितना समय लगेगा? चार दिन इंटू फोर। बस इसको सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा। तो ये बन जाएगा five A plus five B is equal to eight A plus two से टू कट जाएगा, टू आ जाएगा वहाँ पे टू बी। तो पाँच ए यहाँ से गए, पाँच ए यहाँ से गए, तीन ही बचेंगे। दो बी यहाँ से गए, दो बी यहाँ से गए, तीन ही बचेंगे, और तीन से तीन भी कट गया, ये आ गया आपका बी बराबर ए। लेकिन मुझे तो रेशो चाहिए, तो बी बाई ए आ गया वन इस टू वन। जब दो चीज़ें बराबर होती हैं तो उनमें रेशो वन इस टू वन की होती है, because जब ये इसके नीचे आ जाएगा तो सामने वन ही तो बचेगा, तो जब वन बचता है तो वन के नीचे एक और वन लगाया जा सकता है। दोनों की रेशो आ गई, मतलब दोनों की एफिशिएंसी पता चल गई। अब निकालना टोटल वर्क। तो टोटल वर्क निकालने के लिए मैं कहता हूँ इसमें वैल्यू पुट किया करो, ना कि उसमें, क्योंकि यहाँ सीधा ए प्लस बी डालना है, और ए प्लस बी कितना है? वन प्लस वन टू, और टू इंटू फाइव कितना होता है? टेन। तो टोटल वर्क आ गया टेन चेयर्स।
टोटल वर्क अगर दस कुर्सी हैं और बी एक दिन में एक बनाता तो दस दिन लेगा, और ए भी एक दिन में एक ही बनाता वो भी दस दिन लेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर है टेन डेज, टेन डेज। कुछ डिफिकल्टी इस चैप्टर में, मतलब हो सकता है मैंने ये बहुत तेज़ तेज़ पढ़ाया हो इस वीडियो में, बिकॉज ये चैप्टर मेरे को बहुत अच्छे से आता है, तो ऑब्वियसली फिर इतना फ्लो बन जाता है कि मुझे ऐसा लगता है कि शायद सामने वाले को भी उतना आता होगा। तो आप इस वीडियो को थोड़ा स्लो डाउन करके भी देख सकते हो और मे बी आपको बार बार देखना पड़े, बट इतना है कि मेरे से अच्छा ये चैप्टर आपको कोई नहीं पढ़ा सकता। मतलब इस लेवल के क्वेश्चन तो कोई कराएगा ही नहीं, वो सीधे सीधे कराएंगे आपको कि ए इतने दिन में करता है, बी इतने दिन में करता है, बताओ ए प्लस बी कितने दिन में करते हैं। मतलब वो तो बंदा ओरली आंसर कर दे कि ए पंद्रह में कर रहा है, बी बीस में कर रहा है, तो पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना हो गया साठ, पंद्रह कितने से साठ, फोर सा, ट्वेंटी कितने से साठ, थ्री सा, तो four plus three, A plus B की कंबाइंड एफिशिएंसी आ गई सेवन, बनानी कितनी चाहिए sixty, sixty by seven answer, sixty by seven को मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो eight four by seven answer. अब ऐसे क्वेश्चन के लिए अगर पेन उठाना पड़ेगा या ऐसे क्वेश्चन आपको समझाने पड़ेंगे फिर तो सिलेक्शन बड़ा मुश्किल काम है। आपको तो अच्छे लेवल के क्वेश्चन करोगे तो फिर बेसिक लेवल के क्वेश्चन आपको बच्चे लगने लगेंगे। मोटिवेट तो मैं बहुत अच्छे से कर सकता हूँ, लेकिन फिर वीडियो का ड्यूरेशन बढ़ जाता है, तो आपका इतना इंटरेस्ट बनता नहीं मेरे हिसाब से पढ़ाई में, क्योंकि पूरी वीडियो देख के तो आप राज़ी नहीं हो, तो स्किप कर करके या स्टार्टिंग के एक दो क्वेश्चन देख लिए और आप सोचते बस बहुत पढ़ाई कर लिया हमने। अगर वीडियो कल को एक घंटे की भी आएगी तो पूरी देखो और पूरी कॉपी पे नोट्स बनाओ, तभी बेनिफिट है मेरी मेहनत का और आपकी मेहनत का। और ऐसे तेज़ तेज़ करके करनी है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। प्रैक्टिस करते रहो और हमारे साथ बने रहो, सिलेक्शन आपकी गारंटीड है। So let's meet in next video, till then it's goodbye.